दोस्तों आज हम देखने जा रहा है एपिक एक्स्प्रोर के और एक भी शोर्ट के रियाक्शन करने जा रहा है जैन बाग पैसिस्ट वेवलेवन के बार में और आज हम देखेंगे वोके से अपने जिन्दिकी जो जर्नी सुरू किये थे और कि तरह इंट्रेस्टिंग टाउन के जनने रहा है जो लगेवन के जनने जनने सो लेट किस्टाट्स एपिक प्रांस के ऐसे ट्रावलर अच्छी जनुने अर्थी साल में पांच बार बारत का दारा किया और जो चीज उन्हें बार बार बारत कीछ लगी वो ते यहां के हीरे जावारा जीन बाप्टिस्त कि व्यापारियों का सौधा करने का कौन सा तरीका उन्हें पसंद आया और औरंग जेब से मिलने किस खास चीज के लिए वो गए थे आईए देखते हैं कि सत्रा साल की उम्र में ही तैविर्नियोर पूरा यौरप घूम चुके थे और इन यात्रों के दौरान उनकी हीरों में दिल्चस्पी बढ़ गई 27 साल के तैविर्नियोर को कौंस्टांटीनोपल जाने का मौका मिला जो यौरप का बड़ा ट्रेडिंग सेंटर था और फिर वहां से वो एक परजिया जाते हुए कैरवान के साथ हो लिए इस सफर में उनका हीरे मोती इकठा करने का जुरून बढ़ता गया और फिर तैविर्नियोर पैरिस लोटे और एक ज्वेलर के यहां जेमस्टोन्स की और समझ हासिल की अपनी हीरों की महबत के बारे में तैविर्नियोर लिखते हैं हीरा सभी पत्थरों में से सबसे कीमती है और इसी के व्यापार के लिए मैं पूरी तरह समर्पित हूँ भारत दुनिया भर में पहले हीरों का देश कहा जाता था और इसी लिए तैविर्नियोर भी भारत की तरफ आकर्शित हुए तैविर्नियोर ने इंडिया में एंट्री 1630 में गुजराच से ली थी वहां सुरत में उन्होंने देखा कि लोग मोरों को पकड़ रहे हैं उनके होपसुरत पंखों के लिए ये काम ज्यादतर रात को ही होता था तैविर्नियोर बताते हैं मोर पकड़ने के लिए लोग एक परदा लेकर मोर के पास जाते थे जिसके दोनों तरफ बड़े मोरों का चित्र होता था परदे के दोनों डंडियों पर एक-एक मुम्बत्ती जल रही होती थी मोर आकरशित होकर अपनी गरदन डंडे के पास आगे करता अब वहाँ पर एक रसी का फंदा तयार था जिसे परदा पकड़ा हुआ आदमी खींच देता और मोर उसमें फस जाता उस समय वैसे मोर पकड़ना कानूनी जुर्म नहीं था लेकिन राजा की सक्थ चेताव नहीं थी कि किसी मोर को कैसे भी चोट ना लगे एक बार किसी व्यापारी ने मोर को मार दिया था तो उसे जेल तो हुई ही थी बलकि उसकी सारी संपत्ती भी जप्त हो गई गुजरात से तैविर्नियोर और अंगजेब की बुलावे पर शाह जहाना बाग गए बादशा ने तैविर्नियोर को क्यों बुलाया होगा आप समझी गए होंगे उनका अभी तक का हीरों का संग्रत देखने और हीरे खरीदने के लिए उन्होंने बादशा को कई हीरे बेचे और दोनों में अच्छी जान पहचान भी हो गई इसी जान पहचान के नतीजे तैविर्नियोर विश्व के शायद एक लौते इंसान है जिन्होंने शाह जहान का बनवाया तक्ते तौस यानि पीकॉक थ्रोन बिलकुल करीब से देखा और उसके बारे में दुनिया को बताया वो उस तक्त को देख बिलकुल मंत्र मुग्ध हो गए वो बताते हैं तक्त 6 फीट नंबा और 4 फीट चोड़ा था और उसमें 108 मानिक यानि रूबी और 116 पन्ना यानि एमरेल जड़े हुए थे हीरों की खोज में जब तैविर्ने और आगरा जा रहे थे उन्होंने उस समय के भारत के ट्रांस्पोरेशन सिस्टम पर गौर किया ये सिस्टम तीन स्ट्रेणियों में बटा हुआ था सबसे पहले सामान लाने ले जाने के लिए बैल गाडियों का ही इस्तमाल होता था दस-दस हजार बैलों का कारवां एक साथ सामान लेकर जाता था इस 45 दिन के दोरे के उन्हें एक लाख रुपए मिलते थे दूसरा नीजी इस्तमाल के लिए लोग बैलों के टांगे का इस्तमाल करते थे तैविन्योर ने खुद सूरत से आगरा आने के लिए जिस टांगे का इस्तमाल किया उसके लिए उन्होंने 600 रुपे दिये और उन्हें 45 दिन लगे और किसी को पूरी नवा भी चड़ी हो तो अपने लिए पालकी का इस्तमाल कर सकता था तैविन्योर ने पालकी का भी इस्तमाल किया जिसे 12 लोगों ने उठाया था उसके लिए उन्होंने 60 देज के 720 रुपे दिये आगरा के बाद तैविन्योर सबसे अनोखे हीरे खरीदने खुद कोलूर की माइन्स में गए उस समय क्रेडिट कार्ड या मनी ट्रांसफर्स तो होते नहीं थे लेकिन उस जमाने में जो लोग मनी चेंजर्स थे वो थे श्रॉफ अभी तक जो भी अलग-अलग मुद्राइं तैविन्योर ने कठी की थी उससे बदल कर तैविन्योर ने पगोड़ा ले लिया पगोड़ा लगभग नाखोन जितने बड़े सोने के स्लैब को कहते थे पहां के व्यापारियों के साथ सौधा करके उन्हें बहुत मजा आया वो व्यापारी के टेबल के सामने पैट गए और एक कप्रे से ढखी थाली में दोनों ने अपने हाथ डाल दिये अब एक दूसरे की उंगलियां छू कर चुप चाप मोल मुला ही हो रही थी अगर उंगली को छूअ तो उसका मतलब 100 पगउडा होता था और अगर उंगली के जोड को छूवा तो उसका मतलब 50 पगउडा तोनों में से किसी ने एक शब नहीं बोला और दाम तै हो गया अभी तक जो भी हीरे तेविन्योर को मिले थे वो कुछ खास नहीं थे इस अगले हीरे के सामने जब वो आखरी बार कोलूर की खान गए तो कुष्णा नदी के किनारे तेविन्योर को ऐसा हीरा मिला जो बिल्कुल अद्भुद था हाला कि वो हीरा सिर्फ 112 कैरेट का था लेकिन क्लारिटी 100 प्रतिशन अनोखा प्रिस्टीन ब्लू कलर और साइज एक इंसान की मुठी जितना ये हीरा बाद में जाकर तेविन्योर ब्लू नाम से जाना जाने लगा और इतिहास में इस खास ट्रैवलर की जगा पर पक्की मौहर लगा दी तेविन्योर 1653 में तेविन्योर ब्लू लेकर इंडिया से निकले और सीधा पैरिस गए और वो डायमेंड उन्हें फ्रांस के राजा लुई दी 14 को पेच दिया उस डायमेंड की जो उन्हें कीमत मिली वो उस समय के 145 किलो सोने की कीमत के बराबर थी तेविन्योर ब्लू डायमेंड के आसपास काफी अंध विश्वास की कहानिया भी है कुछ वेस्टन जेमलोजिस्ट का मानना है कि इस हीरे को तेविन्योर ने सीता की एक मूर्ती से चुराया था और इसलिए जो जो इसे पहनता है वो अन्नाच्रल मौत मरता है इस थेओरी को लेकर लोगों की अलग अलग राय है लेकि न्यू यॉयॉक ताइम्स ने 1911 में आर्टिकल पब्लिश किया जिसमें उन लोगों की लिस्ट थी जिन्होंने इस हीरे को पहना और उनकी अन्नाच् प्रापित थी अन्यवन्स नार्ट के लिए पहल करों हाए और ये तो अचयों को सब्सक्राइब अधनादा है और वह वहांत हो जाता है और हमार हारत में इतना लगों की परते शाथ दिए और इतना दा फैमस तो और ये तो ख़बी इंटरेस्टिक चीज बशे बीकर इतना त्रावेलिंग के उपर और राचन की जो तकते दो मोर के सिंघासन है वो उसको भी उसमें देखा था ये बहुत था काफी इंट्रेस्ट में डोकुमेंटरी है और मुचे इससे देखर बहुत चाहिए को मिलिया और आपको भी ऐसा कैसा लगा चारू कमेट कर बोलना और सब्स और बाचिवेमा और बाचिए!